किसान आंदोलन से ट्रैक्टर ट्रॉली में लौट रहे किसानों की सड़क हादसे में दर्दनाक मौत हो गई है। आपको बता दें कि यह सड़क हादसा करनाल के तरावड़ी के समीप करनाल दिल्ली नेशनल हाईवे पर हुआ है। मृतक किसान पटियाला के पास एक गांव के रहने वाले बताए जा रहे हैं। हादसा आज मंगलवार को सुबह हुआ है। मरने वाले चौबीस साल के गुरप्रीत मां बाप के इकलौती संतान थे। वहीं दूसरे किसान का नाम लाभ सिंह बताया जा रहा है। किसान आंदोलन में कई दिन लगाकर वापस अपने गांव लौट रहे थे। बताया जा रहा है कि हादसा आज अल सुबह का ही है। हादसा उस समय हुआ जब किसान अपने गांव की ओर लौट रहे थे। इस दौरान किसी कैंटर ने उनको टक्कर मार दी, जिसमें दो किसानों की मौत हो गई। कुछ किसान घायल भी बताए जा रहे हैं। यहां हम आपको बता दें कि पंजाब के पटियाला के समीप गांव के लोग दिल्ली आंदोलन में गए हुए थे और कई दिन लगाने के बाद वापस जब आ रहे थे तो तरावड़ी के समीप करनाल दिल्ली नेशनल हाईवे पर यह हादसा हो गया, जिसमें दो किसान अपनी जान गंवा बैठे। इस दर्दनाक हादसे से परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। फिलहाल मृतकों की डेड बॉडी को कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज के मोर्चरी हाउस में पोस्टमार्टम के लिए लाया गया है।
ਹਾਂਜੀ, ਕੀ ਕੀ ਮਾਮਲਾ ਹੋਇਆ ਪੂਰਾ? क्या मैं मामला हुआ पूरा?
ये हम दिल्ली संघर्ष से आ रहे थे, किसानों का संघर्ष चल रहा है जो हम दिल्ली एक हफ्ते से गए हुए थे। वहाँ से वापस आते हुए रास्ते में हमारा एक्सीडेंट हो गया। पीछे से कैंटर आ रही थी, उसका ड्राइवर सो रहा था, उसने आगे टक्कर मार दी।
ਕਿੱਥੇ ਹੋਇਆ ਐਕਸੀਡੈਂਟ?
ये कौन सा गाँव?
ਤਰਾਵੜੀ ਫਲਾਈਓਵਰ।
हाँ जी।
ਤੇ ਤੇ ਟਰੱਕ ਡਰਾਈਵਰ ਨੇ ਮਾਰੀ ਟਰੱਕ?
ट्रक ड्राइवर ने पीछे से आकर।
ਉਹਦੀ ਅੱਖ ਲੱਗ ਗਈ ਕਿਤੇ, ਨੀਂਦਰ ਸੀ?
ਅੱਖ ਲ- हाँ जी, ਅੱਖ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ, ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹ।
ਅੱਛਾ।
ਹਾਂਜੀ।
ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਕਿਸਾਨ ਸੀ ਟਰੈਲੀ 'ਚ?
ਅਸੀਂ ਗਿਆਰਾਂ ਸੀ।
ਗਿਆਰਾਂ ਸੀ, ਦੋ ਦੀ ਮੌਕੇ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ। ਤੇ
ਅਹ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਦੀ ਤਾਂ ਮੌਕੇ ਤੇ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਆ ਤੇ ਇੱਕ ਦੀ ਹਸਪੀਟਲ ਜਾ ਕੇ ਹੋਈ।
ਹੋਈ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਕੀ
ਤੇ ਕੈਂਟਰ ਫੜ ਲਿਆ ਗਿਆ?
ਕੈਂਟਰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਸੀਗਾ। ਉਹ ਅੱਗੇ ਟਰੈਕਟਰ ਟਰਾਲੀ ਅਹ, ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਗਏ ਨਾ, ਮੁੱਦੇ ਹੋ ਗਏ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਭੱਜ ਨਹੀਂ ਸਕੇ।
ਅੱਛਾ, ਭੱਜ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਕਿਸਾਨ ਘਾਇਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਸੀ?
ਬਾਕੀ ਕਿਸਾਨ ਘਾਇਲ ਨੇ, ਹਾਂ ਜੀ। ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਟਰੈਕਟਰ ਡਰਾਈਵਰ ਸੀਗਾ, ਉਹਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੱਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਥੱਲਿਓਂ ਕੱਢਿਆ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ।
ਅੱਛਾ।
ਤੇ ਦੋ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਡੈਥ ਹੀ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਬਾਕੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਲੱਗੀ ਆ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੋਢਾ ਫ੍ਰੈਕਚਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਲੱਤ ਟੁੱਟ ਗਈ।
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਉਮਰ ਸੀ?
ਇੱਕ ਦੀ ਤਾਂ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਆ, ਉਹਦੀ ਤੇਈ ਚੌਵੀ ਸਾਲ ਉਮਰ ਸੀਗੀ, ਕੱਲਾ ਕੱਲਾ ਬੇਟਾ ਸੀਗਾ ਜੀ ਉਹ।
ਕੁਆਰਾ ਹੀ ਸੀ?
ਕੁਆਰਾ ਸੀਗਾ, ਡੇਢ ਏਕੜ ਦਾ ਮਾਲਕ ਸੀਗਾ ਉਹ।
ਅੱਛਾ।
ਕਿਸਾਨ ਸੀਗਾ, ਆਪਣੀ ਖੇਤੀ ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕਰਦਾ ਸੀ।
ਠੀਕ ਹੈ।
ਦੂਜਾ ਲਾਭ ਸਿੰਘ, ਪੈਂਹਠ ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਸੀ ਉਹਦੀ, ਉਹ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ। ਸਭੀ ਕਿਸਾਨ ਯੂਨੀਅਨ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿੰਨੇ ਕਿਸਾਨ ਨੇ ਸਭ ਦਾ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ ਜੀ ਉਹ।
ਅੱਛਾ।
ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਧਰਨਾ ਦੇਣ ਗਏ ਸੀਗੇ ਤੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਦਸਾ ਹੋ ਗਿਆ।
ਹਾਂ ਸਰ, ਬੋਡੀ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਵਾਸਤੇ?
ਹਾਂਜੀ।
ਅੱਛਾ, ਬੋਡੀ ਸੌਂਪ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਤੁਹਾਨੂੰ?
ਹਾਂਜੀ।
ਤੇ ਰਾਤ ਕਿੰਨੇ ਵਜੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ?
ਰਾਤ ਡੇਢ ਵਜੇ।
ਠੀਕ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਆਪਣਾ ਭਾਜੀ?
नरेंद्र सिंह।
ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਠੀਕ ਹੈ, ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ।
तीन बजे के लगभग सूचना प्राप्त हुई थी कि तरावड़ी फ्लाईओवर के पास एक ट्रैक्टर ट्रॉली में जो किसान दिल्ली से वापस लौट रहे थे अपने गांव सपेड़ा के लिए, पटियाला के लिए, उनके साथ एक जो एक बड़ा ट्रक था, उसने जैसे ड्राइवर को तीन बजे के लगभग बता रहे हैं कि वो सो रहा था और उसने टक्कर मारी और उससे किसानों की जो ट्रॉली है वो पलट गई और उसमें किसान काफ़ी फंस गए और चोटिल हो गए। तो कुछ एक किसान तो उसके बाद पटियाला की तरफ रुक कर गए थे, जिनको ज़्यादा चोटें नहीं थी, और जिनको ज़्यादा चोटें थी उनको यहाँ पे जी एच करनाल में लेके आया गया था, जिनमें से एक किसान की यहाँ पर मौत हुई है। और अभी हमारे को कुछ समय पहले सूचना प्राप्त हुई है कि जो पटियाला में गए थे वहाँ पे भी एक किसान की मृत्यु हो गई है, जो बेहद दुखद है।
तो सर क्या नाम है इन दोनों के और क्या कुछ जानकारी?
एक गुरप्रीत हैं जिनकी मृत्यु हुई है और एक लाभ सिंह है जिनकी मृत्यु हुई है।
कहाँ के रहने वाले, कितनी उम्र होगी अंदाजा जी?
इसमें सपेड़ा गांव के रहने वाले हैं, पटियाला में सदर थाना पड़ता है, वहाँ के हैं। और एक की उम्र लगभग चौबीस पच्चीस साल के लगभग है, दूसरे की उम्र अभी जो रुका है उसको देख के पता लग पाएगा।
तो क्या कार्रवाई की जाएगी जी?
जी अभी हम जो सरपंच साहब साथ में हैं नरेंद्र जी, उनके बयान पे पर्चा दर्ज कर रहे हैं ट्रक वाले के खिलाफ।
तो वो भी ट्रॉली में थे?
और वो ट्रॉली में थे, वो बता रहे हैं कि वो बैक साइड पे बैठे हुए थे तो उनको इतनी ज़्यादा चोट नहीं लग पाई।
जी। जी।
जो लड़का मरा है वो ट्रॉली में अंदर की तरफ था, जहाँ पे ये कह रहे हैं कि सेफ जोन में थे, बट वो जो ट्रक लगा वो उसने उसको बिल्कुल क्रश कर दिया अंदर ही।
जी। तो ये किसान आंदोलन से वापसी जा रहे थे दिल्ली से?
जी, किसान आंदोलन से वापस जा रहे हैं।
सर कितने किसानों की मौत हुई है और खड़े उसमें मारा है क्या ट्रैक्टर में जी?
नहीं, खड़े खड़े में नहीं मारा है, ये वापस जा रहे थे और ये बता रहे हैं कि धुंध की हमारे को आशंका थी कि धुंध ना पड़ जाए, तो इसलिए हम रुके नहीं और हम अपना ड्राइवर चेंज करके दूसरे ड्राइवर ने चलानी शुरू कर दी थी। जो ट्रक वाला था वो बता रहे हैं कि ट्रक वाला हमने देखा कि वो नींद में था, वो सो ही रहा था। तो नहीं सर, दो की मौत हुई, दो की मौत हुई है और एक थोड़ा सा इंजर्ड है, वो यहीं पे हैं जी एच करनाल में, उनको थोड़ा सा फ्रैक्चर है, चोट ज़्यादा है, लेकिन ठीक है।
तीन की मौत हुई है सर।
तो ये आप देख रहे हैं।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
J B D Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at J B D Banquets Enterprise.